आज की हमारी खास मेहमान हैं Aasha Malviya. उम्र है उनकी केवल 25 साल। वो एक एथलीट हैं, ट्रैकर हैं, साइकिलिस्ट हैं। महिला सेफ्टी के लिए उनके दिमाग में एक ऐसी बात आई कि वो अकेली ही निकल गई एक सोलो ट्रिप पर। सोलो ट्रिप ऐसा कि Kanyakumari से Kargil, सियाचिन तक उन्होंने कवर कर दिया, जिसमें भारतीय सेना का भी मुख्य रोल है। आज हम उनसे बातचीत करने जा रहे हैं। Welcome Asha.
Thank you ma'am.
अगर देखा जाए तो सबसे पहली बात दिमाग में यही आती है कि प्रेरणा कहाँ से मिली आपको?
मैम अगर प्रेरणा का सबसे बड़ा स्रोत मेरी लाइफ में देखा जाए तो मेरी माँ है, जो सिंगल मदर है मेरी।
जी।
और मैं जब दो साल की थी तो मेरे पापा की डेथ होने के बाद माँ मेरी लेबर का काम करती थी और लेबर का काम करके उन्होंने हमें यहाँ तक पहुँचा दिया है।
आशा, आप मध्य प्रदेश से हैं, राजगढ़, जिसे कि भारत का दिल भी कहा जाता है, आपने खुद भी जिक्र किया है।
जी जी मैम। जी मैम। जी
तो Aasha Malviya की जो जर्नी है वो मध्य प्रदेश से कैसे शुरू हुई, कैसे वो आगे बढ़ी और आज वो Sansad TV के स्टूडियो तक पहुंची हैं बहुत सारी उपलब्धियों के साथ, तो वो हम आपके आपसे हम समझना चाहेंगे, जानना चाहेंगे इस बारे में।
मैम, मेरी लाइफ की शुरुआत होती है उन्नीस सौ अंठानवे में मेरा बर्थ होता है और उसके दो साल बाद मेरे पापा की डेथ हो जाती है। मैं और बहन, माँ, तीन लोग हम फैमिली में थे। माँ मेरी, माँ के पास कुछ था नहीं तो वो लेबर का काम करती थी, डेली पचास साठ रुपए में मजदूरी करते थे और ना ही हमारे पास रहने के लिए घर था, कुछ नहीं था।
जी।
माँ मेरी हमें लेके अपने पापा के यहाँ से नाना के यहाँ आ गई थी, तो मेरे नाना की भी डेथ हो गई थी। तो हमारे घर पे सिर्फ एक ही टाइम का खाना होता था, दो टाइम का खाना नहीं होता था। एक टाइम हम खुद ही कहीं से लेके आते थे और उसको खाते थे। तो जो मेरे सपने थे हमेशा से बहुत बड़े थे कि मुझे पहले हमारी फैमिली के लिए करना है, मेरी बहन की शादी करनी है, माँ के लिए घर बनाना है, फिर देश के लिए कुछ करना है। तो मैंने स्पोर्ट्स खेलना शुरू कर दिया था और टेंथ तक मैं तीन बार नेशनल मेडल भी आ चुके थे मेरे। एक बार सेकंड था, दो बार थर्ड मेडल थे मेरे। और टेंथ क्लास के बाद मैंने एक जॉब करना चालू किया, प्राइवेट जॉब था। तो मैंने ग्रेजुएशन तक जॉब किया। ग्रेजुएशन तक जॉब करने के बाद मैंने इतना पैसा इकट्ठा कर लिया था कि मैं अपनी बहन का शादी कर सकूं, क्योंकि पाँच साल तक जॉब का पैसा उतना था मेरे पास।
उस समय क्या एज थी आपकी?
मैम उस टाइम पे मेरी एज थी लगभग सोलह साल।
और अगर आप बता सके कितना पैसा इकट्ठा कर लिया था आपने?
मैम मैंने कम से कम चार पाँच लाख रुपए इकट्ठा कर लिया था।
सोलह साल में?
हाँ, सोलह साल से लगा के मैम बीस इक्कीस साल तक, क्योंकि मेरा ग्रेजुएशन बीस इक्कीस साल में हो गया था।
बड़ी बात है, बड़ी बात जी। आगे फिर क्या हुआ?
फिर कहते हैं ना मैम कि आ, जो पैसा होता है या जो जिम्मेदारी होती है वो सबको सिखा देती है लाइफ में कब क्या करना है।
जी।
तो ग्रेजुएशन के बाद मैंने प्लान किया कि अब मेरी बहन भी उस टाइम पे इक्कीस साल की हो गई थी और हम आ, बाईस साल के होंगे, हम अपनी बहन से एक साल बड़े हैं।
जी।
तो मेरी बहन का शादी का प्लान किया और उनसे पूछा भी आप क्या करना चाहते हो लाइफ में, तो उन्होंने कहा कि मुझे पढ़ाई वढ़ाई नहीं करना, उनका ग्रेजुएशन के बाद मुझे बस बंद करना है। तो मैंने अपनी बहन की शादी की और बहन की शादी करने के बाद मुझे अगला टारगेट लगता था कि मेरी माँ के लिए घर बनाना है, क्योंकि जब हम एक ऐसे घर में रहते थे जब बारिश होती थी तो मैम हमारे पास सोने के लिए जगह नहीं होती थी, हमें एक कोने में ऐसे मेरी माँ हमें बिठा देती थी। तो हमने मैराथन करना चालू किया और उस मैराथन में सिर्फ मेरा एक ही टारगेट होता था कि मुझे फर्स्ट सेकंड थर्ड प्राइज़ चाहिए, और उसका फर्स्ट सेकंड प्राइज़ भी मुझे मिलता था। उस प्राइज़ को लेके मैम कम से कम ट्वेंटी मैराथन की सारी प्राइज़ को इकट्ठा किया और मैंने खुद एक छोटा सा लैंड ख़रीदा। लैंड ख़रीदने के बाद वो होता है लेबर को मुझे कम से कम चार साढ़े चार लाख रुपए पेड करना था, तो मैंने खुद लेबर का काम करना चालू कर दिया और मैंने उस घर में कम से कम चार महीने लेबर का काम करके मेरी माँ के लिए मैंने घर बनवाया।
हम्म।
उसका मैप भी मैंने बनाया, लेबर का काम भी मैंने किया, सिर्फ मजदूर को छोड़ के। एक मिस्त्री काम करता था और मैं काम करती थी। वो घर बनने के बाद मैम मुझे लगता था तब तक मैं तीन नेशनल मेडल मेरे और माउंटेनिंग में दो माउंटेन में क्लाइंब कर चुकी थी।
नहीं, तब तक आशा उस मेडल्स को पैसे के लिए जीतने का टारगेट रखती थी, या मेडल चाहिए था, या अपनी जीत चाहिए थी, या केवल बस टारगेट था कि किसी भी तरीके से बस पैसा कहीं से भी आए, लेकिन आपने तकनीक चुना, जो तरीका चुना वो एथलीट का चुना।
यस मैम। जी मैम। जी मैम। जी मैम। मैम मेरा मेडल वगैरह ठीक है, लेकिन मेरा टारगेट था कि मुझे मेरी माँ के लिए कुछ करना है,
जी।
क्योंकि वो मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है मैम, तो इसलिए मैं पैसे के लिए सिर्फ करती थी तब तक। फिर मेरा घर बनने के बाद मेरा टारगेट चेंज हुआ कि मुझे पैसे के लिए नहीं, अब अपने देश के लिए कुछ करना है। फिर मैंने एक साइकिलिंग ट्रिप का प्लान बनाया।
जी।
साइकिलिंग ट्रिप का प्लान बनाने के बाद कि मुझे पूरा इंडिया जाना है और इंडिया के हर स्टेट जाना है और वहाँ पर ज़्यादातर यंगस्टर से मिलना है, स्कूल में जाना है, कॉलेज में जाना है, क्योंकि मैं कहीं ना कहीं पढ़ती थी कि एक यंगेस्टर जिसका एज वही पंद्रह से पच्चीस साल का, वो छोटी सी प्रॉब्लम्स को लेकर मतलब उसने ऐसे उल्टा सीधा कदम उठा लिया, कभी-कभी सुसाइड कर लिया। बहुत बार अब भी हम कोटा के बारे में ज़्यादा सुनते हैं क्योंकि मेरा घर कोटा के नज़दीक ही है, मतलब राजस्थान बॉर्डर पे ही है।
बिल्कुल। जी।
तो मैंने डिसाइड किया कि वो यंगेस्टर जो छोटी सी प्रॉब्लम, कभी भी हमारी जो प्रॉब्लम है मैम, वो हमारे हौसले से बड़ी नहीं होती है। और मैंने तो अपनी ज़िंदगी में ये देखा है कि मेरी लाइफ में जब मैं छोटी थी तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी खाना। खाना ही सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी।
जी।
जिसके पास खाना नहीं था उसके पास तो शायद मतलब एक समस्या ही थी लाइफ की।
हम्म।
तो मैंने डिसाइड किया कि मुझे आज के यंगेस्टर से मिलना है और उन यंगेस्टर से मिलके उनको ये बताना है कि हमारी लाइफ की जो प्रॉब्लम है ना, वो हमारे हौसले से बड़ी नहीं, हमें हर समस्या का सामना हिम्मत के साथ करना है।
आशा, आपकी पहले ट्रिप की शुरुआत कब हुई? वो साल, वो तारीख क्या थी?
मैम फर्स्ट नवंबर 22 को मध्य प्रदेश स्थापना दिवस के दिन हमने इसको शुरू किया था।
उसके बाद आपने कितने राज्यों का दौरा किया?
मैम 28 स्टेट का ही हमने ट्रिप किया एक ही बार में मैम।
एक बार में?
फर्स्ट टारगेट मेरा 28 स्टेट, पूरा हिंदुस्तान। और मैम मुझे 310 दिन लगा टोटल यात्रा करने में।
कितना समय लगा आपको? इस यात्रा के बारे में हमें बताइए।
मैम यस मैम, 28 राज्य करने के बाद 26,000 किलोमीटर मैंने किया।
28 राज्य? जी। छब्बीस हजार किलोमीटर, बड़ी बात है, सोलो ट्रिप।
Yes ma'am, यस मैम।
जी बताइए।
और विदाउट एनी स्पॉन्सरशिप मैम, सबसे बड़ी बात ये थी उसमें। और उसके बाद इस ट्रिप को शुरू किया था 24 जून को, 24 में शुरू किया, 24 जून को Kanyakumari से। Kanyakumari से शुरू करके 32 डेज़ में कारगिल मैम, लगभग 4000 किलोमीटर किया।
जी।
Kanyakumari में हम कारगिल विजय दिवस के लिए कर रहे थे, तो कारगिल पहुंचने के बाद मेरा अगला टारगेट था Siachen.
Siachen base camp?
Yes ma'am, base camp.
जी।
15 अगस्त हमारे देश के लिए एक बहुत बड़ा दिन होता है, तो 15 अगस्त इंडिपेंडेंस डे को हम सियाचिन पहुंच गए थे। और सियाचिन के बाद उमलिंगला जो वर्ल्ड का हाईएस्ट मोटरेबल पास है, 6 सितंबर को हमने वो साइकिल से उस पर पहुँचे, और उस पर पहुँचने के बाद अभी दिल्ली मैम, और लगभग 11,000 किलोमीटर इस ट्रिप में मेरा हो गया है।
अच्छा, तो आपने दो ट्रिप किया, एक तो तकरीबन छब्बीस हज़ार किलोमीटर और जो दूसरा है वो ग्यारह हज़ार किलोमीटर।
यस मैम, यस मैम, जी मैम,
दोनों अगर मैं ट्रिप के बारे में बात करूँ तो एक थोड़ी सी दूरी लंबी रही, एक की दूरी कम रही।
यस मैम, जी मैम।
सबसे टफ आपके लिए कौन सा रहा?
मैम मेरे लिए फर्स्ट ट्रिप वो सबसे ट्रिप टफ था,
जी।
और इसमें तो टफ के लिए तो बात नहीं करूँगी मैम, क्योंकि ये मेरे लिए उतना मुश्किल नहीं था, लेकिन सबसे मुश्किल था मेरे लिए फर्स्ट ट्रिप और फर्स्ट दिन जो था। और मुश्किल भी इसलिए था मैम कि मेरे पास कुछ था ही नहीं मतलब ट्रिप शुरू करने के लिए, ना बेसिक इक्विपमेंट्स है। आज भी मेरे पास बेसिक इक्विपमेंट्स नहीं है मैम, मेरा साइकिल भी बेसिक है, मेरा गियर किट वगैरह सब कुछ बेसिक है, एडवांस मेरे पास कुछ नहीं है। यहाँ तक कि कभी-कभी मेरी साइकिल ख़राब हो जाती है तो मुझे खुद रिपेयर करना होता है।
हम्म।
बट मुझे यही लगता है कि मेरा जो टारगेट होता है ना, तो मेरा फोकस सिर्फ टारगेट पे होता है, वो प्रॉब्लम पे नहीं कि मेरे लिए क्या मुश्किल है।
लेकिन जो इस वक्त आपको सुन रहे हैं वो ज़रूर ये जानना चाहेंगे कि ठीक है, आपके जो बेसिक जो समस्या थी आपके जीवन की, उसको आपने समाधान उसका निकाल लिया, फिर Aasha Malviya ट्रैकिंग पे क्यों, साइकिलिंग की तरफ क्यों निकल गई, क्या वजह रही और उनको देश ही क्यों घूमना था, महिला सशक्तिकरण की बात उनके दिमाग में कैसे आई, क्या जवाब है आपके पास?
जी मैम, जी मैम। मैम कहीं ना कहीं हमारे देश के लिए अदर कंट्री में।
जी।
ये मैसेज था कि India is a not safe country, specially women के लिए।
हम्म।
तो मुझे वाकई ये जानना था हमारे देश क्या ऐसा है, वाकई महिलाओं के लिए सेफ नहीं है, क्या अकेली महिला यहाँ ट्रेवल नहीं कर सकती, अकेली महिला कहीं घूम नहीं सकती, या जो महिला सोच सकती है वो कर नहीं सकती, ये सब कुछ मुझे जानना था। तो मैं सभी देश के कम से कम मैं आज चार लाख महिलाओं से मिली हूँ और पाँच लाख मैं यंगेस्टर से, आज के स्टूडेंट से मिली हूँ।
जी।
पर मैंने इस दोनों ही ट्रिप में ये सीखा है और ये देखा है कि हमारे देश जैसा कुछ हो ही नहीं सकता। और सेफ्टी को लेकर बात करूँ मैं तो जो सेफ्टी की सबसे बड़ी जिम्मेदारी होती है मैम, वो हमारी खुद की होना चाहिए।
हम्म।
हम जिम्मेदार होंगे तब हम सेफ्टी की बात कर सकते हैं। हाँ, कभी-कभी कुछ घटनाएं, दुर्घटनाएं ऐसी हैं कि जो हो सकती हैं वाकई, मतलब वहाँ पर आ, वो जाने जान के अनजान में जो भी इंसान करता है तो कुछ ऐसी हो सकती हैं।
जी।
लेकिन पूरा भारत, वो कहते हैं ना मैम, भारत एक महान देश है, तो इसकी महानता मैंने वहाँ देखी है कि जो एक इंसान दिन के तीन सौ चार सौ रुपये कमाता था, और जब मैं कभी-कभी साइकिल से कहीं रुकती थी तो तीन चार सौ रुपये भी मुझे दे के चले जाते थे, या कहीं मैं चाय पीने के लिए रुकती थी तो मुझसे पैसे नहीं लेते थे, जबकि मेरे पास कोई नहीं था। अकेली लड़की एक दुकान पे जाके खड़ी होती है जिसकी साइकिल पे सिर्फ ये लिखा है कि संपूर्ण भारत साइकिल यात्री, और यहाँ से शुरू किया और यहाँ ख़त्म होगा।
जी। बताने की कुछ ज़रूरत नहीं है।
कोई ज़रूरत नहीं थी मैम, बस साइकिल पे मैंने बैनर वगैरह लगाया था और एक फ्लैग वगैरह जो भी था, बस उसी को लेकर।
हम्म।
तो देश की मानता तो मैंने यहाँ देखी है मैम।
ये सुनने में बहुत अच्छी लग रही है आपकी बातें आशा, लेकिन अगर मैं खुद बैठ कर के इमेजिन करूँ कि मैं एक साइकिल लेकर के मैं निकल गई हूँ, वो भी भारत यात्रा पर, और आप बात कर रही हैं Kanyakumari से Kargil तक, कश्मीर तक, सियाचिन तक आप बात कर रही हैं, रात में भी कई बार मुझे ट्रैवल करना पड़ता होगा, मुझे रुकना भी है, मुझे अपनी सेफ्टी भी देखनी है, वो इतना आसान नहीं है।
जी मैम। जी मैम। जी मैम। यस मैम। जी
तो ये इतना आसान नहीं है, इसको कैसे आपने आस, आसान बनाया?
मैम।
और जो समस्याएं अगर आई हैं तो उसके बारे में भी हमें बताइए। कोई कोई अच्छा अनुभव है, आपने किसी ऐसे व्यक्ति से आपकी मुलाकात जिसको शायद आप कभी भूल नहीं पाएंगे, उनके बारे में हमें बताइए।
आप मैम, सबसे पहले प्रॉब्लम का तो लाइफ में जब हमारा फोकस सिर्फ प्रॉब्लम पे होता है तो हमें प्रॉब्लम ही दिखती है, और जब फोकस टारगेट पे होता है तो सिर्फ टारगेट दिखता है। तो मुझे सिर्फ मेरा फोकस था कि मुझे मेरे देश में जो मेरा टारगेट है उसको पूरा करना है और देश के यंगस्टर से मिलना है, ये मेरा टारगेट था, जितना ज़्यादा से ज़्यादा मैं मिल सकूँ। और रही बात बहुत अच्छे मोमेंट्स की मैम, तो जब मैंने इंडिया ट्रिप एमपी से शुरू किया, एमपी से गुजरात महाराष्ट्र जाने के बाद मैं नॉर्थ ईस्ट में पहुंची, और नॉर्थ ईस्ट में मैं सबसे पहली बार असम राइफल के डीजी सर से मिली थी, जनरल पीसी ना, नायर सर से।
जी।
उस सर से मिलने के बाद सर ने मुझसे पूछा कि आशा कैसे कैसे ट्रिप शुरू किया, कितना किलोमीटर हो गया, तो मैंने बताया कि सर मैं बीस हज़ार किलोमीटर करके और यहाँ पहुँची हूँ।
हम्म।
कि स्पॉन्सर कौन है? मैंने कहा सर कोई स्पॉन्सर नहीं है।
जी।
कि रुकते कहाँ हो? मैंने सर जहाँ जाते हैं वहाँ पर रिक्वेस्ट करते हैं, या एसपी सर, डीएम सर या किसी पुलिस स्टेशन में चले जाते हैं, वो रुकने का इंतज़ाम कर देते हैं सर। कि खाना? मैंने सर कभी मिल जाता है कभी नहीं मिलता है, तो वैसे भी हो जाता है। तो सर ने मैम वहीं से मेरा मैसेज कन्वे किया और बाकी की जो जर्नी मेरी बची थी उसमें पूरा मतलब मैसेज कन्वे कर दिया और मेरा फिर आगे आर्मी आर्मी पूरा सपोर्ट करती रही।
जी।
उसके बाद जब मैं इधर उधमपुर में पहुंची तो आज जो हमारे भारतीय सेना के सेनाध्यक्ष हैं जनरल उपेंद्र द्विवेदी सर, उनसे मैं मिली।
जी।
तो उन्होंने पूछा कि आशा कहाँ तक जा रहे हो? मैंने कहा सर बस श्रीनगर तक जाने का प्लान है। कि श्रीनगर से ऊपर क्यों नहीं जा रहे हो? मैंने कहा सर थोड़ा पता भी नहीं है और ज़्यादा आइडिया भी नहीं है इसलिए। कि नहीं नहीं आपको वहाँ जाना चाहिए। मतलब एक होता है ना मैम कि कोई अगर प्रेरणा के लिए अगर देखा जाए या इंस्पायर करने के लिए, तो सर ने मुझे बहुत मोटिवेट किया कि नहीं नहीं आशा जाना चाहिए।
जी।
तो सर ने भी मेरी यात्रा में बहुत मदद की है, तो मैं आज उनकी बहुत बड़ी आभारी हूँ सर की।
वो एमपी फैक्टर तो वहाँ नहीं चला कि सर आप भी एमपी से मैं भी एमपी से।
नहीं नहीं मैम, नहीं मैम एमपी फैक्टर तो ठीक था अपनी जगह, उनके लिए वो उद्देश्य नहीं था कि एमपी फैक्टर वहाँ था।
जी।
उनको ये कि एक अकेली लड़की मतलब उधमपुर तक पहुँच गई, पूरे भारत की यात्रा कर ली, ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया था मेरा, सिर्फ एक ही राजस्थान स्टेट मेरा बचा था।
जी।
और उस टाइम पे मैं तेईस हज़ार किलोमीटर यात्रा, तेईस चौबीस हज़ार करके उनके पास पहुँची थी। तो सबसे बड़ा फैक्ट ये था मैम कि अकेली लड़की, ना बैकअप ना सपोर्ट ना कोई मीडिया, कुछ नहीं, बस अकेली चल रही है।
जी।
और वो रात को मैं पहुँची थी मैम वहाँ, तो रात को एक अकेली लड़की सोलो ट्रेवलर, तो सर को वो काफ़ी अच्छा लगा था।
बड़ी बात है। आशा, कोई ऐसी बात जो आपको उस दिन एक बार आपका हौसला ज़रूर डगमगाया होगा या फिर आपको लगा होगा कि नहीं मुझे लगता है कि यहाँ पर मन मुझे अपनी ट्रिप को विराम देना चाहिए, कोई ऐसा एक्सपीरियंस अगर है तो?
मैम ऐसा लाइफ में मुझे आज तक कभी लगा ही नहीं है इन 25 साल की एज में। और इन 25 साल में ये ज़रूर लगता है मैम कि जब भी कुछ लगता है कि बहुत मुश्किल है या बहुत टफ है, तो मुझे मेरी माँ का वो चेहरा कि पूरे दिन मजदूरी करने के बाद शाम को इतनी गर्मी में वो घर लौट के आती थी, तो चेहरा मतलब मैं देख नहीं सकती थी क्योंकि इतना सारा मतलब वो टायर्ड होके आती थी पूरे दिन मजदूरी करने के बाद।
जी।
तो मुझे लगता था कि मेरी माँ की जितनी मेहनत है उनके सामने मेरी मेहनत तो कुछ भी नहीं है। और फिर मेरी इस मेहनत से आज कितने सारे बच्चों को, कितने सारे यंगस्टर से कुछ सीखने को मिलेगा कि एक अकेली लड़की जिसने कभी हार नहीं मानी। तो मैम मुझे बस वही चीज़ें याद रहती हैं। मैम मेरा जो उद्देश्य था महिला सुरक्षा, महिला सशक्तिकरण पिछली यात्रा का, उस उद्देश्य की पूर्ति के लिए मैं क्या करती थी कि रात को जब मेरा साइकिलिंग होता था तो शाम को सात, साढ़े सात बजे के बाद मैं किसी भी पुलिस स्टेशन में, क्योंकि हिंदुस्तान के हर पाँच से दस किलोमीटर के एरिया में कोई ना कोई पुलिस स्टेशन ज़रूर है, तो मैं उस पुलिस स्टेशन में जाती थी और वहाँ जाके बोलती थी कि सर मैं ऐसे ऐसे साइकिलिस्ट हूँ, और एक तो वीडियो वगैरह फ़ोटोग्राफ वगैरह उनको दिखाती थी।
जी। थाना मिल जाएगा आपको, बिल्कुल। जी।
दिखाने के बाद मैं बोलती थी कि सर आप मुझे अपना एरिया पास करा दीजिए, आपको जैसा लगता है। तो मैम वो हेल्प करते तो, तो ठीक था, अगर नहीं करते थे तो फिर उनसे आगे ऑफिसर कौन होते थे उनको मैं फ़ोन करती थी। और रात को भी मैम मैंने India के बहुत सारे I P S I A S को फ़ोन किया है, इसलिए कि मुझे कुछ ना कुछ प्रॉब्लम होती थी या कोई हेल्प नहीं करता था कि पता नहीं कोई लड़की कहाँ से आ गया है या कुछ प्रॉब्लम हो जाए।
जी। किसी ने बोला कि अभी ये क्या कोई समय है फ़ोन करने का?
आ, मैम हाँ मैम,
कभी कभी कुछ झेलने को तो ज़रूर मिला होगा।
हाँ मैम बहुत कुछ मिला भी कि मेरा फ़ोन एक बार मैं करती थी, दो बार किया, उठा के काट दिया।
जी।
और एक बार तो मैम मैं केरला में थी तो केरला का एक बहुत बड़ा इंसिडेंट जो एक मैम के साथ मेरा हुआ था कि मैं वहाँ गई बहुत, मैं मतलब 150 से 200 किलोमीटर मुझे डेली राइड करना होता था और पाँच बजे से पहले भी पहुँचना होता था क्योंकि पाँच बजे ऑफिस क्लोज़ हो जाते थे।
जी।
तो मैम मैं वहाँ गई तो मैम से मिलने के लिए मैंने पहले रिक्वेस्ट वगैरह किया, तो मैं दो घंटे बैठने के बाद मैम आई अपने चेम्बर में, तो मैंने बताया कि मैं मैम से मिलना चाहती हूँ। तो पाँच बज गया था मैम, तो मैम मुझसे बिना मिले ही जा रहे थे, मतलब मैंने बहुत देर से वेट किया, वो खुद मीटिंग में थे जबकि।
जी।
तो ऐसे बाहर निकले तो मैंने बोला कि मैम क्या मैं आपका आपसे एक मिनट बात कर सकती हूँ? तो उन्होंने डायरेक्टली मुझे बोला कि you talk to my P S O. मतलब उनके पास एक मिनट का भी समय नहीं था, तो थोड़ा सा मुझे ऐसा लगा कि शायद। फिर मैं पी एस मैडम के पास गई, वो भी मैम ही थी। मैंने बोला कि मैम हम एक दिन यहाँ रुकना चाहते हैं, तो उन्होंने कहा कि यहाँ कुछ नहीं हो पाएगा, आप आगे जाइए। तो मैम उस दिन मैं ढाई सौ ढाई सौ किलोमीटर राइड करके अगले डिस्ट्रिक्ट में पहुँची। रात को मैम मैं दो बजे वहाँ पहुँची थी। मैंने वहाँ पर फ़ोन वोन करके मैसेज कन्वे किया और वहाँ पर बताया कि सर मैं ऐसे ऐसे यहाँ पर थी लेकिन यहाँ कोई हेल्प नहीं कर रहा है, इसीलिए मैं रात को बारह बजे भी मैं मैंने अकेले साइकिलिंग किया और कोई पुलिस वुलिस कुछ भी कोई मतलब उतना हेल्प नहीं कर रहा था, विदाउट एनी पुलिस कुछ नहीं था।
जी।
तो वो इंसिडेंट हो गया। और कुछ इंसिडेंट ऐसे कि मतलब बहुत अच्छे जो मैं अपनी लाइफ में कभी नहीं भूल सकती हूँ कि मैं आज India के कम से कम 28 ऑनरेबल गवर्नर सर जिनसे मैं मिली हूँ, पच्चीस माननीय मुख्यमंत्री जिनसे मैं मिली हूँ, और हमारे सेनाध्यक्ष जिन्होंने हमें पिछले जो मनोज पांडे सर थे उन्होंने मुझे कमेंडेशन कार्ड भी दिया था मेरी जर्नी को देख के। और कुछ इंसिडेंट ऐसे भी थे मैम जो ज़िंदगी में मुझे बहुत कुछ सिखाए हैं वाकई कि हमारे देश को इस चीज़ की नहीं किसी और चीज़ की ज़रूरत है, वो चीज़ें भी मैंने सीखी। बंगाल में थी तो बंगाल के ऐसे ऐसे इंसिडेंट मैम कि मैंने सुना कि यहाँ पर माननीय मुख्यमंत्री महोदया मिलना नहीं चाहती, वो बहुत बिजी हैं। मतलब बीस दिन में मैंने वेट करने के बाद मैंने ये सुना मैम। मुझे लगा कि शायद मैसेज नहीं पहुंचा होगा, तो मैं चिट्ठियाँ लिखती थी, वहाँ पर जैसे कांटेक्ट होता था वो करती थी।
जी जी।
कांटेक्ट करने के बाद लास्ट में मैम मेरे को बीस दिन हो गया एक जगह में, सिर्फ एक इसलिए कि हमारे देश की एकल महिला मुख्यमंत्री महोदया जो बंगाल राज्य में थी, उनसे मिलने के लिए। फिर लास्ट में मैंने सुना है कि शायद वो बहुत बिजी हैं मतलब, तो फिर मैं वहाँ से मतलब निकल गई कि ठीक है कोई बात नहीं, वुमेन एम्पावरमेंट कहीं और देखेंगे।
कौन सा राज्य आपको बहुत अच्छे मेमोरी के साथ याद है?
मैम नॉर्थ ईस्ट के हर स्टेट मुझे बहुत अच्छे लगे और साउथ के फोर स्टेट है जिसमें से टू बहुत अच्छे लगे, दो स्टेट बहुत अच्छे लगे और नॉर्थ ईस्ट के तो हर स्टेट बहुत अच्छे हैं।
जी।
यहाँ ले ले लद्दाख वो बहुत अच्छा लगा मैम, लेह लद्दाख। वहाँ पर कभी कभी क्या होता था कि मैं अकेले जा रही हूँ तो रास्ते में मैम मेरे लिए कोई पानी लेके आ गया, जैसे कोई निकल रहा है तो वो पानी ख़त्म हो गया, कुछ ख़त्म हो गया, या कहीं रुक गई तो मेरे को बोलते थे मैम यहाँ पर दो पाँच किलोमीटर पे आ, ये चाय का शॉप है, आप प्लीज़ हमारी तरफ से चाय पीजिए या हमारी तरफ से जूस पीजिए।
जी।
क्योंकि मैम इस जर्नी में क्या हुआ कि टेन पासेस मैंने कंप्लीट किए हैं, जैसे जोजिला हो गया, खारदुंगला, उमलिंगला, नकीला, ऐसे करके टेन पासेस जो हमारे देश के लिए एक बहुत बड़ी मतलब यह है, जिसको कहते हैं सबसे टफ वही है, और वो लगता था वो सबसे आसान है।
जी। हम्म हम्म।
वहाँ पहुँचने के बाद मैंने फ़ोटोशूट वगैरह किया, मैं मेरे साथ कोई होता नहीं था तो मैं किसी को बताती थी कि सर वहाँ पर ऐसे ऐसे कर दीजिए, तो कोई आता था वो मेरी फ़ोटो वोटो करके और जाते थे। और जो लगता है ना मैम कि ये बहुत मुश्किल है, उसको करना बहुत आसान हो जाता है।
आगे अब क्या टारगेट्स हैं आपकी, क्या सोचा है आपने?
मैम आगे हम देश के लिए कुछ करना चाहते हैं और आज की युवा पीढ़ी के लिए जो हमने अपनी लाइफ में सीखा है और देखा है वो उनके साथ शेयर करना चाहते हैं। और वो होता है ना मैम कि मैं मेरे परिवार के अलावा जो एक लाइफ होती है मेरा देश, वो एक अलग ही लेवल की होती है मैम। और अभी जो ट्रिप थी मैंने भारतीय सेना के लिए की है।
ऐसा कहा जाता है कि पढ़ने से ज़्यादा अनुभव घूमने का होता है, और अपने आप में वो किताब आप कहिए तो आपके दिमाग में छप जाती है, जिसे कि केवल शब्दों में उकेरना ही बाकी होता है।
जी मैम। जी मैम। जी मैम बिल्कुल। जी मैम।
तो क्या आपके ये अनुभव हमें किताब के माध्यम से देखने के लिए, सुनने के लिए, पढ़ने के लिए मिलेंगे?
हाँ बिल्कुल मैम, मैंने पूरी जो मेरी इंडिया ट्रिप रही है उस जर्नी के बारे में पूरी किताब लिखी है और इस जर्नी की भी मैंने पूरी हर मेमोरी मैम इस किताब में भी लिखी है।
जी।
तो ये मेरी सेकंड थी, लेकिन फर्स्ट किताब मेरी 350 पेज के लगभग की है, अभी पब्लिश नहीं हुई है, पब्लिशर मैं फाइंड आउट करूँगी और उस बुक को पक्का मैं पब्लिश करूँगी मैम। क्योंकि जो चीज़ें हम जब ट्रेवल करते हैं मैम तो हम चीज़ों को देखते हैं, उसके बाद उसको महसूस करते हैं और उसके बाद लिखते हैं, तो एक अलग ही लेवल की होती है। इसीलिए कहते हैं कि ज़्यादातर चीज़ें सुनने से देखने में मतलब ज़्यादा हम सीखते हैं, तो यही होता है मैम।
तो आप जो, आपने जो सीखा है उसका अनुभव हमारे देश के नौजवानों को ज़रूर मिलेगा किताब के माध्यम से।
जी मैम। जी मैम, बिल्कुल मैम, मैं अपनी बुक को जल्दी से पब्लिश करने के लिए उसको ट्राई करती हूँ और मैं अपने बुक को पब्लिश करूँगी मैम।
आपकी इस यात्रा के दौरान आपने बताया कि भारतीय सेना का बहुत महत्वपूर्ण रोल रहा।
जी मैम। जी मैम। जी मैम।
मैं आपसे ये जानना चाहती हूँ कि आपका नज़रिया भारतीय सेना को लेकर के और क्या कहता है। आपके ट्रिप को अगर छोड़ दिया जाए कि जिस तरीके से उन्होंने आपकी मदद की, उसके अलावा आपने क्या देखा, कैसी देखी भारतीय सेना की भूमिका?
जी। जी मैम। मैम, भारतीय सेना की भूमिका जो हमारे देश के लिए, वो एक देशभक्ति का भाव तो उनके अंदर है ही, लेकिन साथ ही अगर महिला सशक्तिकरण को अगर आज देखा जाए भारतीय सेना में, जैसे आज से कुछ साल पहले की बात की जाए तो भारतीय सेना में महिलाएं नहीं थी और आज भारतीय सेना में महिलाएं हैं।
जी। नहीं, महिलाएं थीं लेकिन कुछ जगहों पर जहां पर होना चाहिए वहां पर अभी उन्हें रिक्रूट किया गया है।
जी मैम। जी। Yes ma'am.
जी।
और आज का जो डेवलपमेंट अगर भारतीय सेना में वो है मैम कि सियाचिन तक भी महिलाएं पहुंच गई है।
बिल्कुल।
और भारतीय सेना की तो बात छोड़िए, वो देश के लिए भी एक बहुत बड़ी भूमिका हमारे देश के लिए निभा रही है भारतीय सेना कि एक, मतलब एक लड़की जिस जो कोई भारतीय सेना से मेरा कोई ताल्लुक नहीं था मैम, लेकिन उसके बाद भी कोई मेरा कनेक्शन नहीं होने के बाद भी मेरा इतना सहयोग किया मैम कि इस पूरी जर्नी को करने के लिए मेरा इतना सपोर्ट किया भारतीय सेना ने, तो ये भी बहुत बड़ा देश के लिए एम्पावरमेंट की दृष्टि से देखा जाए तो मैम बहुत बड़ा काम था।
आप अपनी जर्नी के दौरान कई महत्वपूर्ण लोगों से मिल चुकी हैं, किन से मिलना बाकी है?
जी मैम। जी मैम।
और
आ, मैम सबसे पहले तो मैं हमारे भारतीय सेना के सेना अध्यक्ष जनरल उपेंद्र द्विवेदी सर से मैं मिलना चाहती हूँ।
जी।
और हमारे देश की महामहिम राष्ट्रपति महोदया जो एक सशक्तिकरण के लिए देश में बहुत बड़ा रोल उनका भी है, तो मैं उनसे मिलना चाहती हूँ। और हमारे पीएम सर जिनसे भी मैं मिलना चाहती
तो क्या उसका प्रोसेस आपने शुरू किया? उनको चिट्ठियां लिखी गई हैं या लिखना है अभी?
हूँ। मैम चिट्ठियाँ लिख दी हैं और आ, कुछ जगह तो मैंने मेल भी कर दिया है, कुछ जगह मैं मेल आईडी फाइंड आउट करके मैं आज या कल मैं पूरा कंप्लीट कर दूँगी। और मैं ये सोच के दिल्ली में हूँ कि मैं जब तक इनसे नहीं मिल रही तब तक दिल्ली छोड़ के नहीं जाऊँगी।
ये अंत में कुछ कहना चाहेंगी आप?
आ, अंत में मैं यही कहना चाहूँगी सभी यंगस्टर से, पूरे देशवासियों का, कि सबसे पहले तो बहुत बहुत धन्यवाद। और दूसरी चीज़, आप जो सपना देखते हैं उसको पूरा करने के लिए अगर कोई प्रॉब्लम आती है ना, तो उस सपनों को लेकर वो एक चुनौती होता है जिसको हमें एक्सेप्ट करना होता है और लाइफ में आगे बढ़ना होता है। और आप जिस काम को जिस दिन ये डिसाइड कर लेते हैं कि मुझे ये करना है, तो आप 50% उसे उसी दिन अचीव कर लेते हैं जिस दिन डिसाइड करते हैं। और 50% उस काम के लिए एफर्ट होती है कि आप कितनी मेहनत उसके लिए करते हैं। तो आप मेहनत कीजिए और हमारे देश का नाम पूरे विश्व में गौरवान्वित हो, ऐसा काम हमें अपने देश के लिए करना है, पूरे देशवासियों के लिए करना है। And thank you, thank you so much, बहुत बहुत धन्यवाद।
आशा, बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बातचीत करने के लिए। हम उम्मीद करते हैं कि आगे आपकी मुलाकात देश के राष्ट्रपति देश के प्रधानमंत्री से भी ज़रूर हो, सेना अध्यक्ष के साथ में हो, और आपने आगे जो भी सपना देखा है वो ज़रूर पूरा हो। Sansad TV से बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका।
Thank you ma'am.
To watch more programs of Sansad TV, subscribe to our YouTube channel and don't forget to like and share them.